पाटिदार और कॉंग्रेस मिलकर बीजेपी के खिलाफ गुजरात में लणें इसके पहले ही आपस में इस तिर्फ फुटाउगल कर बैठे एक दूसरे पर धुआधार तमाचे और मुक्को की बरसाथ कर रहे ये पाटिदार और कॉंग्रेस के मिले जुले कारे करता है बैसी ही मिली जुली तस्वीरे एहमदाबाद में भारत सिंग सोलंकी के दफ्तर के बाहर से भी आई यहां भी पाटिदार कारेकरता और कॉंग्रेस कारेकरताओं ने एक दूसरे के बदन पर जम कर शक्ति प्रदर्शन किया मारपीट की इन तस्वीरों से चंद घंटे पहले ही मचानों से कॉंग्रेस के नेताओं ने मुनादी की थी कि पाटिदार पट चुके हैं 77 उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी की जा रही है मगर सीट बटवारे के पहले चौरण में ही हार्दिक पटेल वाले पाटिदार भड़ा कुठे उन्हें कताई ममजूर नहीं था कि उनसे बगाईर सलाह मश्विरा के कॉंग्रेस ने कैसे लिस्ट का एलान कर दिया हार्दिक पटेल वाले पाटिदार कह रहे हैं कि जिन तीन नेताओं को कॉंग्रेस ने अनुकंपा के आधार पर टिकट दिया है वो नॉमिनेशन ही नहीं फाइल करेंगे अब पेच जबरतस तरीके से फंस गया है क्योंकि एक तरफ वो पाटिदार है जिनने कॉंग्रेस ने साधने के लिए 20 टिकट पाटे दूसरी तरफ हार्दिक पटेल वाले पाटिदार है जिनने सिर्फ तीन सीटे मिली अब इस सिर्फिक कॉंग्रेस के लिए विकराल है क्योंकि जिन पाटिदारों के भरोसे वो जीत का स्वाद चखना चाहती है उनमें खुद में दोफाड हो गया है गुजरात चुनाओं में सस्पंस के साथ जंग सबरतस्त है